नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल VLOGRSH पे। और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पांच ऐसे मिथ्स के बारे में जो कि pitbull को लेके काफी ज्यादा फेमस हैं। तो अभी हम लोग इसके बारे में काफी डिटेल में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और साथ में अभी हम लोग थर्टी डेज चैलेंज कर रहे हैं जिसमें थर्टी डेज पे थर्टी वीडियोस और थर्टी शॉर्ट्स आने वाले हैं हमारे इस चैनल पे। तो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे जाइए और लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। और साथ में मुझे आपकी एक छोटी सी मदद चाहिए, आपको जिस भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए वो टॉपिक आप मुझे comment सेक्शन में मुझे बता दीजिए ताकि मैं उस टॉपिक पे वीडियो बना दूं और ये मेरे थर्टी डेज चैलेंज में भी हेल्प करेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बढ़ते हैं मिथ नंबर वन की तरफ। तो मिथ नंबर वन है कि pitbulls बहुत ज्यादा एग्रेसिव होते हैं और कुछ लोग तो यहाँ तक कहते हैं कि pitbull अपने ऑनर को भी खा जाता है। तो यार देखो, एक्चुअल बात यह है कि pitbull जो है वो एग्रेसिव नहीं होते हैं, स्पेशली ह्यूमंस को लेके। मतलब वो एनिमल्स को लेके थोड़े एग्रेसिव हो सकते हैं जैसे कि दूसरे डॉग्स भी होते हैं, बट ह्यूमन को लेके ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होते हैं। ये डिपेंड करता है ऑनर के ऊपर कि वो अपने डॉग को कैसा बनाना चाहता है। pitbull या फिर कोई भी डॉग एक छोटे बच्चे की तरह होता है, आप उसे जैसा सिखाओगे वो वैसा बन जाएगा। तो ये डिपेंड करता है ऑनर की परवरिश पे कि वो कैसा इसे बनाता है। जैसे कि मेरे पास दो डॉग हैं, एक विनी और एक तैमूर। मेरी विनी जो है वो एग्रेसिव है क्योंकि उसे मैंने गार्डिंग पर्पस के लिए रखा हुआ था और वो काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव है, मतलब काफ़ी अच्छी सिक्योरिटी देती है। बट अगर मैं तैमूर की बात करूँ तो वो घर पे एक छोटा सा टेडी बियर का बच्चा है, मतलब आप उसे कुछ भी कर लो, उसे मार लो, पीट लो, कुछ कर लो, कितना भी परेशान कर लो, वो कभी भी इरिटेट नहीं होता और वो कभी भी एग्रेसिव नहीं होता। तो इसका प्रूफ अगर आपको चाहिए तो आप मुझे comment सेक्शन में बताना, तो मैं इस बारे में आपको एक पूरा प्रूफ के साथ एक वीडियो बना के मैं दे दूंगा। तो अब बढ़ते हैं मिथ नंबर टू की तरफ। तो मिथ नंबर टू है pitbull की ईयर क्रॉपिंग से रिलेटेड। मतलब लोगों को लगता है कि pitbull की ईयर क्रॉपिंग जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर pitbull की ईयर क्रॉपिंग ना कराओ तो उसे बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं, कान खराब हो जाता है, पता नहीं क्या-क्या लोग बोलते हैं। बट एक्चुअल में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। pitbull के ईयर क्रॉप ना करने से कोई भी लेना देना नहीं है उसकी बीमारियों का। ओल्ड टाइम पे pitbulls को फाइट के लिए यूज़ करते थे, उस टाइम पे उनके ईयर्स और जो टेल होती है उसे क्रॉप कर दिया जाता था क्योंकि फाइट के दौरान एक डॉग दूसरे डॉग के ईयर और पूंछ पे अटैक कर सकते थे, तो इसलिए उन्हें काट दिया जाता था। बट अभी के टाइम पे इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है और मेरे पास दोनों डॉग के ईयर क्रॉपिंग नहीं है किसी के भी, और मुझे आज तक ऐसी कोई भी प्रॉब्लम फेस करने नहीं मिली है। तो ये कंप्लीटली मिथ है। अब बढ़ते हैं मिथ नंबर थ्री की तरफ। जो थर्ड मिथ है वो ये है कि pitbull जो है वो साथ में नहीं रहते हैं। मतलब अगर आप दो डॉग घर पे रखना चाहते हो तो उसमें pitbull नहीं हो सकता, pitbull हमेशा अकेला रहता है। या फिर अगर आप दो pitbull रखते हो तो वो एक दूसरे को मार काट देते हैं और एक दूसरे को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। ये सब काफ़ी ज़्यादा फेमस है कि आप दो डॉग को एक साथ नहीं रख सकते हो, स्पेशली pitbull. बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। pitbulls, दो pitbull भी आप आराम से साथ में रख सकते हो या फिर दो डॉग्स भी आप साथ में रख सकते हो, बट आपको उन्हें बचपन से ही रखना पड़ेगा। ये कंप्लीटली फेक है कि pitbull एक डॉग जो होता है वो दूसरे डॉग को मार देगा या फिर आपस में लड़ाई करेंगे। अगर आप उन्हें बचपन से अच्छे से सोशलाइज करके रखते हो तो pitbull एक दूसरे पर अटैक भी नहीं करेंगे, वो दोनों अच्छे से फ्रेंड बन के रह पाएंगे। अब बढ़ते हैं मिथ नंबर फोर की तरफ। तो मिथ नंबर फोर है वो बहुत ज़्यादा फेमस है कि pitbulls के जो जॉ होते हैं वो लॉकिंग जॉ होते हैं।
और ये बहुत सारे लोग बोलते हैं कि pitbull अगर किसी को पकड़ ले तो वो कभी छोड़ता नहीं है, उसके आपको सर काटना पड़ेगा या फिर उस पर पता नहीं क्या क्या बोलते हैं लोग ऐसा, बट एक्चुअल में ऐसा नहीं है। pitbull बहुत ही ज़्यादा पावर से उस चीज़ को पकड़ता है, बट उसके पास किसी भी तरह का लॉक सिस्टम नहीं होता उसके टीथ पे। तो ये सब कम्प्लीटली रॉन्ग है, इसके बारे में कोई भी research अभी तक नहीं आई है। तो pitbull का जो बाइट होता है वो भी नॉर्मल डॉग की तरह ही होता है, उनके टीथ वगैरह भी नॉर्मल की तरह होते हैं। बट हाँ, उनका ये होता है कि उनकी डेडिकेशन होती है अपने ऑब्जेक्ट को लेके, वो थोड़े फोकस्ड होते हैं, तो इसलिए वो जब किसी चीज़ को पकड़ते हैं तो उसमें अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देके उस चीज़ को वो ट्राई करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा होल्ड करने का। अब बढ़ते हैं मिथ नंबर फिफ्थ की तरफ। तो मिथ नंबर जो फिफ्थ है वो बहुत ज़्यादा फेमस है, मेरे पास बहुत सारे लोग comment करते हैं, बहुत सारे लोग भाई मुझे INSTAGRAM में मैसेज करते हैं कि यार मैं फर्स्ट टाइम डॉग बाय कर रहा हूँ, क्या मैं pitbull बाय करूँ? तो इसका आंसर है यार भाई आप कर सकते हो, कोई इशू नहीं है इस पे। pitbull भी जस्ट एक नॉर्मल डॉग की तरह ही है, उसमें कोई स्पेशल नहीं है या फिर आपको कोई बहुत ज़्यादा स्पेशल ट्रीटमेंट या फिर बहुत ज़्यादा एक्सपेंस करने की ज़रूरत नहीं है। वो जस्ट दूसरे नॉर्मल डॉग्स की तरह आप उसे रख सकते हो, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। बहुत ज़्यादा एग्रेसिव भी नहीं होते ये, नॉर्मल होते हैं। अगर आप इसको नॉर्मल तरीके से रखोगे तो ये नॉर्मल ही रहेंगे। अगर आप इन्हें ज़्यादा एग्रेसिव बनाने की कोशिश करोगे, बांध के रखोगे या फिर आप इनको फाइट वगैरह के लिए तैयार करने की कोशिश करोगे तो वो ऑब्वियसली वो वैसा जाएगा। बट अगर आप उसे एक अच्छे से अपने बच्चे की तरह रखोगे तो यार कंप्लीटली वो काफ़ी अच्छा रहेगा और सेफ रहेगा घर के लिए। तो मेरी बात मानो आप pitbulls रख सकते हो। मेरे पास भी दो हैं, मैं भी फर्स्ट टाइम ही किसी ब्रीड के जो स्पेशल डॉग है उसको अडॉप्ट किया था, तब मैंने pitbull अडॉप्ट किया था। इसके मेरे इसके पहले मेरे पास बचपन से ही मेरे पास डॉग्स थे, बट वो स्ट्रीट डॉग्स थे या फिर मिक्स डॉग्स थे। फर्स्ट ब्रीड डॉग ही जो मेरे पास आया वो pitbull था। तो ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं है, अगर आप फर्स्ट टाइम भी बाय कर रहे हो तो आप pitbull रख सकते हो। तो अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो यार इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करिए चैनल को और शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।